अगर pre-votes के डर से चाहते हो बचाव तो ध्यान से सुनो मेरा ये सुझाव पहली बात आपको आपका time table खुद ही organize करना पड़ेगा, खुद ही manage करना पड़ेगा उसरी बात ही है कि जो topics आपको कुछ कम समझ में आये हैं, उन्हें अपनी priority list में सबसे पहले रखना पड़ेगा साथ ही साथ वो topics जो teacher ने कहे हैं, यार ये important है, इनको जरूर से कर जाना, लेकिन फिर भी वो आपको difficult लगते हैं आपकी priority list में सबसे उपर होने चाहिए हैं ऐसे topics ये आद रखना कि आपके sleeping hours कभी भी hemper ना हो, 8 घंटे के need है तो proper 8 घंटे की ही हो, क्योंकि your sleeping hours are your healing hours subconsciously आप चीज़ों को तभी सीखते हो, जब आप सो रहे होते हो, पांच भी बात ये है, कि मैं message देना चाहूंगा parents को, कि parents please इस बात को समझेए, कि बच्चे के pre-boards हैं, वो anxious होगा, worried होगा, उसके mood swings होगे, please उसको थोड़ा सा tolerant कीजिए, डाटिए, मत, और बच्चों के हैं, तो please वो आप से आशा रखते हों, नाशा पर आपको खरा उतरता है,